एक बार एक जंगल में कववा रहता था एक दिन वो कववा यात्रा कर रहा था उसे बहुत प्यास लगी तो वो एक स्थान पर रुख गया और आसपास पानी की तलाश करने लगा मगर उसे पानी नहीं मिला प्यास के कारण वो बहुत कमजोर हो गया था पर उसने हिम्मत नहीं हारी और जंगल के आसपास पानी ढूणने लगा उरते हुए उसे एक घर दिखा ये सोचते हुए कि उसे वहाँ पानी मिल सकता है वो उस घर की ओर गया और घर के उपर बैट गया उसने घर के अंदर एक घड़ा देखा जल्दी से वो उस घर के पास ओड़ कर गया उसने देखा कि उसमें बहुत ही थोड़ा पानी है पानी को देखते ही उसे बहुत खुशी हुई मगर क्यूंकि पानी बहुत नीचे था उसका मुँ पानी तक पहुँच नहीं पा रहा था उसने थोड़ा सोचा फिर उसे एक उपाई सुझा अगर मैं इसमें कुछ कंकर डाल दूँ तो पानी शायद उपर आ जाएगा और फिर मैं पानी पी सकता हूँ जल्द ही वो कुछ कंकर की तलाश में लग गया उसे कुछ कंकर मिल गए उनके पास जाकर उसने एक एक करके कंकर उठाने शुरू किये फिर घड़े के पास लेकर गया और उसमें डालने लगा पानी थोड़ा उपर आया पर अभी भी वो पहुँच नहीं पा रहा था उसने फिर भी हार नहीं मानी और एक एक करके कंकर उठाकर घड़े में डालने लगा काफी समय के बाद पानी और उपर आया कुवा बहुत खुश हुआ और भर के अपनी प्यास बुजाई उसने अपने और दोस्तों को भी बुलाया बहुत से पंची पानी पीने आये उन्होंने कववे को शुक्रिया कहा और फिर वहां से उड़ गए एक बार एक जंगल में कववा रहता था एक दिन वो कववा यात्रा कर रहा था उसे बहुत प्यास लगी तो वो एक स्थान पर रुख गया और आसपास पानी की तलाश करने लगा मगर उसे पानी नहीं मिला प्यास के कारण वो बहुत कमजोर हो गया था पर उसने हिम्मत नहीं हारी और जंगल के आसपास पानी ढूणने लगा उरते हुए उसे एक घर दिखा ये सोचते हुए कि उसे वहां पानी मिल सकता है वो उस घर की ओर गया और घर के ऊपर बैट गया उसने घर के अंदर एक घड़ा देखा जलदी से वो उस घड़े के पास ओड़ कर गया उसने देखा कि उसमें बहुत ही थोड़ा पानी है पानी को देखते ही उसे बहुत खुशी हुई मगर क्यूंकि पानी बहुत नीचे था उसका मुँख पानी तक पहुँच नहीं पा रहा था उसने थोड़ा सोचा फिर उसे एक उपाई सुझा अगर मैं इसमें कुछ कंकर डाल दूँ तो पानी शायद उपर आ जाएगा और फिर मैं पानी पी सकता हूँ जल्द ही वो कुछ कंकर की तलाश में लग गया उसे कुछ कंकर मिल गये उनके पास जाकर उसने एक एक करके कंकर उठाने शुरू किये फिर घड़े के पास लेकर गया और उसमें डालने लगा उपर आया पर अभी भी वो पहुच नहीं पा रहा था उसने फिर भी हार नहीं मानी और एक एक करके कंकर उठाकर घड़े में डालने लगा काफी समय के बाद पानी और उपर आया कवा बहुत खुश हुआ और भर के अपनी प्यास बुजाई उसने अपने और दोस्तों को भी बुलाया पहुच से पंची पानी पिने आये उन्होंने कवे को शुक्रिया कहा और फिर वहां से उड़ गए कर दोटे कम कुट